आज़े मैं पालव दोस्त रेट कोश्कबरी का सकते हैं एक नहीं दो आराव सी गुरुप डी और अराव दी एंटीपीसी दिलिए तन्से लोग किलिग्राम और वबार से प्रेस्टर कर रहे हैं एक मौपिस और बिल्गुल ओपिसें को अधिकाल एक जाम डेशन गुरुप ड की जुआइनिक मार्च दो अजर परिस लगवर लगवर नॉवंबर दिसम्बर जन्वरी में वीजिकल इप्रिशन से टेस्ट और फर्वरी में आपकी डॉक्मेंट बेरिक्टेशन और मेटकल एक तरीका से अनुपीसियल एक्जाम कलेंडर जारी हुआ है एक्जाम कलेंडर ब सब्सक्राइब कर जाया मिसां सब्सक्राइब के लिए जैसा कि देख रहते हैं आप नोल्बर दिक रहता है वही बात है जो आपने पर रखा होगा होगा वहने हुआ है तो यहां पर देखी हैं तो यहां पर देखी हैं बिलिंग आउप टी एकाउटी एर पॉर्मोशन कोटा और नॉर्माल दोनों का है तो अचनल कोटा हैं यहांतर हैं तौ जीट तौ रहता film सें ड़ंगे तू आथ। मुं क्लिख टारारी संगे घंबन सीक्टिट 119 डूर्मोशन के कुष्ट हरों जाएं पर सेंगbral देख संहां आर्या इसके लिए बोला गया है आपको और आइसुलेटेट काटेग्री दिया है इसे में फोड़ा सा जिसके लिए बोला गया है कि आपका सीटी की बारे में आगे हो गया है बत्ती आगे जो नदे रिया करा है इसके लिए बारे मार्च अपरील अलग यहां पे एंटीपीसी और आराक्सी ग्रूप डी और यहां पे मिनिस्ट्री राइसुलेटेग्र तरजूर में 152 वेकेंसी नहीं होता एक लगवावन अगार नहीं होता तो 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 इसे कम होता है हो सकता है काटा में कुछ ही अलग सा हो तो एक जुएल में अगर देखें तो एक गुरूप डी का एक लाग ती नेगा और एंटीपीसी का 35,281 और मिनिस्ट्री यहां कुछ पंदरा अठारा सो पूस्ती तो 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 अगर जोड़ेंगे तो यह लाग करीम परीवाव कि इस जारिया 40 से निचे ही होता है तो 12,000 वेकंसी हम देपार्टमेंट का है या पढ़ाने वाला है तो यह पता नहीं है इसमें एक जेक्ट मुझे डाटा नहीं पता है जितना डाटा पता है उसके हिसाब से तो 1,40,000 प्लस में चल रही है 22 में उसके बाद आप आप है जान दीजेगा रिलीज पूर रिजल्ट और आरार्टी इंडी के लियर दिसंबर 2020 लेकिन हमें लगता है नमंबर तक आजाएगा आपका तो कि इतना डिसंबर तक दीटे होगा तो समझे इतना लोगों का प्रोब्लम होगा और प्रोलम बहुत लपा हो जाएगा अल आपका लाश्ट एक्जाम 11 अक्टूबर 2020 को है आज से पांस दिन बाद यानि 11 अक्टूबर से दिसंबर तक रिजल्ट लेकिन दिसंबर तक देना है तो देखिए दिसंबर में आता है या उसे पाले उसके बाद आपकी प्रोसेस का आगे के कन्कूलूजन करना है रिस्पे जनवरी 2023 तक डॉकुमेंट वेरिफिकेशन करना है फरवारी 2023 तक और एप्वाइंट वेरिफिकेशन ओपर कर देना है मार्च 2023 मार्च से स्थुरू होगा अलग उसके लिए भी आगे इंस्ट्रक्शन है ऐसा करने के लिए 4000 कंडिडेट को प्रोसे लेना है और 500 कंडिडेट का डॉकुमेंट वेरिफिकेशन में इसके लेना है अभी तो एक लाग तीने जार वेटेंसी है तो तीन लाग नौव हजार कंडिडेटों का प्रोसे होगा तो और यह 16 ग्रूप में अलग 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 बटेगा तीन लाग के संख्या तो आपको दिखेगा कि करीब परी एक के दिन में 20,000 मतलब 16 अलग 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 छेतरों में बटेगा तो अलग अलग के सबका जोन में तिभाइब हो जाएगा और पढ़टे हिसाब करेंगे तो करीब परी 2000 क्यास पड़ेगा है लेकिन अब उसको भी ऐसे किस तरह से इंप्लिमेंटेशन होता है उसके बारे में दिन में पर्म लिया है उसके बारिए अंपने इसको पूरा करने के लिए अंको इसको पूरा करने के लिए जो भी एरेजमेंट करना है पूरा दिजिए और इसको PCPO को भी बोला गया है और PCMD को लिए तो PCPO को लिए प्रोसेस के लिए AMD के लिए आप समझे सकते हैं मेटिकल से लिए जितने भी मेटिकल का होगा उसके लिए है और DMR बगयर की DMR मुट्व आपको पूरे और इसको लिए जबूरी है अलगी इससे हमें लगता है कि यहां पर एक चीज़ लैक कर रही है कि जो एंटीपीसी का 23 है इसको दिजम्बर तक कर रही है कि यहां पर इसको हो सकता है जलमरी खरवरी तब पूंट करता है लेकिन अभी रिजन दिले चलना है यानी लेबल 6 का लेबल 5 का फिर लेबल 3 का फिर लेबल 2 का इसके तारव से टाइम काफी पिर बेचको जा रहा है और PMR को gisu को इसको प्रोसेस में टाइम लग लग रही है और प्रोस अब यहां पर देखें दूसरे कंडिशन में एक मीनिट नीचे के तरह तो अग इस नूटिस के बाद अब लगता है कि कुछ तेजी आईगी लेकिन सबसे पहला एक जो आपका रिजल्ट देने वाला है यह दिसंबर बाइस तुड़ा ज्यादा है इसे नूवंबर करने चाहिए और हो सकता है आपको अक्तूबर में भी कुछ नकुछ आजाए तो यह चीजे पर मैं इसामत नहीं हूँ दिसंबर क्योंकि इतना ज़्यादा ताई जबकि गारा अक्तूबर का लास्ट एज्जाम है झाल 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 झाल